रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटर्स खबरे सबसे पहले दीन दायाल उपाध्याय जहन लिखने की तैयारी पूरी कर ली है इस बदलाव की चर्चा रेल यात्रियों के साथ पूरे नगर में रही दिली हावरा रेल उट के सरवाधिक व्यस्तत्तम रेलवे स्टेशनों में शुमार मुगल सराय जंक्शन अबपउन दीन दायाल अधिकार ने पिछले महीने ही नाम बदलने की अधिसूचना जारी कर दी थी रेल मंत्राले की हरी जंडी के बाद अब बदलाव की प्रक्रिया शुरू हुई है आंतरिक वबाहिय दोनों स्तर पर रेल अधिकारी अपने को तयार रखे हैं मंत्राले से आदेश मिल चुका है अधिकारियों के निर्देश पर सभी बोर्डों पर बद्दा हुआ नाम दिखाई पड़ेगा बदले हुए नाम का मॉडल हदी अंग्रे जीव उर्दू में पहले ही तयार कर लिया गया है पी आरो पितवी राज ने बताया मॉगल सराय का नाम बदलने को लेकर रेल मंत्रालेव से अपरूवल मिल गया है बहुत जल्दी तित्धित टेकर के नाम बदल दिया जाएगा 1862 में अस्तित्व में आया मुगल सराय जंक्षन ना मुगल सराय जंक्षन महत्वपून रेल मार्गों का संगम है इस कारण भारत के विस्तत्तम स्टेशनों में शुमार है यह उत्तर भारत को पूर्वी वपूर्व उत्तर भारत से जोडता है यही से Grand Trunk Road वर्तमान राष्ट्री राजमार्क संख्यादो जिसे शेहर शाह सूरी ने सड़ा के आजम कहा था इस शेहर के बीच से गुजरती है इसी तरहे मुगल सराय से हावडा की तरफ जाने वाली रेल बे लाइन को भी Grand Card Line बोला जाता है मुगल सराय स्टेशन का निर्माने 1862 में उस समय हुआ था जब इस्ट इंडिया कंपनी हावडा वद दिल्ली को रेल मार्क से जोड़ रही थी मुगल सराय गया रेल खंड वर्ष 19 सव में मुगल सराय यलाहबाद रेल खंड वर्ष 1864 में मुगल सराय वारान असी राय बरेली रेल खंड वर्ष 1898 में अस्तित्व में आया हाला कि मुगल सराय जंक्षन वारान 80 से 1883 में ही जुड़ गया था प्रसिद्ध ग्रहंड कार्ड मुगल सराय स्टेशन से प्रारंब होता है मुगल सराय का मार्शल अग्यार्ड एशिया का सबसे बड़ा यार्ड है कोईला खनिज की ढुलाई के लिए महत्वपून माना गया है यहाँ पर बाकसे आंड वैगनों के रखरखाव का सबसे बड़ा डिप्पो है साथ ही डीजल वई लेक्ट्रे किजनों की मरमत के लिए शेट स्थापित है मुगल सराय रेल मंडल का रियालेया की स्थापना 1978 को हुआ था गूगल में भी जंक्षन का नाम पउन दीनदायाल उपाध्याय मुगल सराय जंक्षन का नाम बदलने के क्रम में गूगल की विकिपीडिया ने भी नाम बदल दिया है अब मुगल सराय जंक्षन टाइप करने पर पौन दीन दायाल उपाध्याय जहन खुल रहा है इस बदलाव की भी खूब चर्चा हो रही है लोग गुगल पर जंक्षन का नाम टाइप कर इसे देख रहे हैं सेलफी लेकर अलविदा मुगल सराय कहते लोग मुगल सराय जंक्षन का नाम बदलने पर लोग पुराने लिखे मुगल सराय जंक्षन के समक्ष खड़ी होकर सेलफी लेते दिखाई दिये हर कोई मुगल सराय जंक्षन को अपने मुबाईल के क्यामरे में किद कर लेना चाह रहा था कई लोगों तक सेलफी को सोशल मीडिया पर वायर हल करके अलविदा मुगल सराय या बाय बाय मुगल सराय लिखकर पोस्ट कर रहे थे पी-एम, सी-एम या रेल मंतरी करेंगे अनावरन पाउन दीन दायाल उपाध्यायन अगर जंक्षन लिखने के बाद इसके अनावरन में पी-एम, सी-एम वर रेल मंतरी आ सकते हैं हाला कि इस बात की अभी कोई अधिकारिक पुष्टी नहीं है लेकिन रेल्वे जिस तरह से अपनी तयारी कर रहा है, उससे यह तो तह है कि कोई बड़ा चेहरा अनावरन के लिए आएगा रेल्वे द्वारा विभिन प्लेट फार्मों, सरकुलेटक एरिया वव अन्यस्थानों के बच्चे हुए कारे को युद्ध स्तर पर कराया जाना शुरू कर दिया गया है रेल्वे सूतरों के अनुसार इंडियन इंस्टिचियूट ग्राउंड को विशेश रूप से तयार किये जाने की संभावना है उमीद की जा रही है कि नए नाम के अनावरन के लिए जो भी शक्सियत यहां आएगी वेपउन दीन दायाल उपाद्याय निर्वान स्थल पर भी जा सकते हैं रेल्वे उस स्थल को भी दुरुस्त कर आएगा